दोस्तों आज के समय में कंप्यूटर फिर laptop लेना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन यहाँ पर बात आती है एक सही Processor चुनने की अपने कंप्यूटर फिर laptop के लिए। तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि Processor क्या होता है, AMD और intel के बीच में क्या difference है और आपको इनमें से कौन सा Processor लेना चाहिए। तो आप ये वीडियो देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं मनोज सौरभ आपका स्वागत करता हूँ Technology Gyan चैनल में। दोस्तों इंटरनेट में आपको हजारों पोस्ट मिल जाएंगे जिनमें आपको ये बताया जाता है कि intel और AMD के बीच में ये difference है, intel का ये यूज़ है, AMD processor का ये यूज़ है, लेकिन फिर भी आपको समझ में नहीं आता कि आपको कौन सा Processor चूज करना चाहिए। तो आप ये वीडियो लास्ट तक देखें, आपको डेफिनेटली समझ में आ जाएगा कि AMD और intel में से कौन सा Processor अच्छा है और दोनों के बीच में क्या difference है। इसके साथ ही मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट difference बताऊंगा जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि आपको कौन सा Processor चूज करना चाहिए। intel और AMD processor के बीच में क्या difference है और इनमें से कौन सा ज़्यादा बेहतर है, ये जानने से पहले सबसे पहले आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आखिर में Processor होता क्या है। तो यहाँ पर मैं आपको सिंपल भाषा में बताना चाहूँगा, Processor एक चिप होता है जो आपके कंप्यूटर फिर laptop के मदरबोर्ड से अटैच होता है, जिसे हम cpu या फिर सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट भी कहते हैं। और इस चिप का बेसिकली काम होता है आपके कंप्यूटर में जो भी इनपुट आउटपुट ऑपरेशन परफॉर्म होता है वो इस चिप की वजह से परफॉर्म होता है। तो ऐसे में अब आप सोच रहे होंगे कि ये इनपुट आउटपुट ऑपरेशन क्या है। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, इनपुट जो भी आप अपने कंप्यूटर में या फिर laptop में इंस्ट्रक्शन देते हैं या फिर कमांड देते हैं वो इनपुट कहलाता है। उसके बाद जो प्रोसेस होता है उसे हम प्रोसेसिंग कहते हैं और जो फाइनली आपको रिजल्ट मिलता है वो आउटपुट कहलाता है। तो यहाँ पर मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाना चाहूँगा। मान लीजिए आप अपने कंप्यूटर में कोई ब्राउजर ओपन करते हैं, तो जैसे आप अपने ब्राउजर को क्लिक करते हैं तो वो इनपुट कहलाता है, यानी आपने कोई इंस्ट्रक्शन यानी कमांड दिया ब्राउजर को ओपन करने के लिए। उसके बाद आपका ब्राउजर ओपन होता है तो उसे कितना टाइम लगता है वो प्रोसेसिंग टाइम कहलाता है। और उसके बाद जो फाइनली आखिर में जो ब्राउजर ओपन हो जाता है तो हमें रिजल्ट मिल जाता है, तो वो हमारा होता है आउटपुट। तो ऐसे में अब आप समझ गए होंगे कि Processor क्या होता है। तो चलो दोस्तों, अब हम बात करते हैं intel और AMD processor के बीच में क्या difference है और आपको कौन सा Processor लेना चाहिए। तो यहाँ पर सबसे जो पहला difference है और सबसे बड़ा difference है जिसका नाम है पैसा। जी हाँ दोस्तों, जब भी आप कोई Processor मार्केट में खरीदने जाते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले बात आती है पैसों को लेके। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि intel के जो Processor होते हैं वो बहुत ज़्यादा महंगे होते हैं as compare to AMD processor. अगर आप intel का कोई Processor लेते हैं, मान लीजिए आपने कोई i3 processor लिया और वहीं पर आप AMD का कोई i3 processor लेते हैं तो आपको AMD का Processor बहुत सस्ता मिलेगा एज कंपेयर टू intel का Processor. तो यहाँ पर पैसे की बात करें तो AMD processor आपको बहुत सस्ता मिल जाएगा intel के मुकाबले। intel और AMD processor के बीच में जो दूसरा सबसे बड़ा difference है जिसका नाम है पावर। जी दोस्तों, यदि आप intel का Processor लेते हैं तो वो कम पावर कंज्यूम करेगा as compare to AMD processor, और यदि आप AMD का Processor लेते हैं तो वो ज़्यादा पावर कंज्यूम करेगा एज कम्पेयर टू intel का Processor. तो यहाँ पर मैं आपको हाईली रिकमेंड करूँगा कि अगर आप कोई laptop लेने की सोच रहे हैं तो आप अपने laptop में intel का Processor ही डलवाएं। अगर आप अपने laptop में AMD का Processor डलवाते हैं तो आपके जो laptop की बैटरी लाइफ है वो कम हो जाएगी, क्योंकि AMD के Processor जो होते हैं वो ज़्यादा पावर कंज्यूम करते हैं और ज़्यादा पावर कंज्यूम करेंगे तो आपके laptop की बैटरी लाइफ कम हो जाएगी। तो ऐसे में intel का Processor आपको लेना चाहिए यदि आप कोई laptop ले रहे हैं तो। इसके बाद जो अगला difference आता है AMD और intel processor के बीच में, जिसका नाम है स्पीड। जी हाँ दोस्तों, स्पीड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है यदि आप कोई Processor लेते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा intel के Processor की स्पीड ज़्यादा अच्छी होती है as compare to AMD processor. मान लीजिए आपने कोई दो Processor खरीदा, दोनों i3 processor है, लेकिन दोनों की कंपनी अलग अलग है, एक intel का है और एक दूसरा AMD processor है। तो ऐसे में अगर आप दोनों की स्पीड टेस्ट करेंगे तो आपको intel का Processor ज़्यादा अच्छा लगेगा as compare to AMD processor. तो यहाँ पर स्पीड की बात करें तो intel का Processor ज़्यादा अच्छा होता है as compare to AMD processor. इसके बाद जो अगला difference आता है AMD और intel processor के बीच में, जिसका नाम है हीटिंग प्रॉब्लम। जी हाँ दोस्तों, यदि हम बात करें हीटिंग प्रॉब्लम की तो यहाँ पर AMD processor बहुत ज़्यादा हीट करते हैं as compare to Intel processor. यदि आप अपने कंप्यूटर या फिर laptop में कोई AMD processor use करते हैं तो ऐसे में आपको हीटिंग प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। तो यहाँ पर मैं ये नहीं कह रहा कि intel के Processor हीट नहीं करते, करते हैं लेकिन बहुत कम करते हैं as compare to AMD processor. तो अगर हम हीटिंग की बात करें तो यहाँ पर intel का Processor बहुत ज़्यादा अच्छा है as compare to AMD processor. तो दोस्तों अब आपको समझ में आ गया होगा कि intel और AMD processor के बीच में क्या difference है। आइए एक छोटा सा रिकैप कर लेते हैं जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि आखिर में कौन सा Processor ज़्यादा अच्छा है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें प्राइस की तो intel के जो Processor होते हैं वो महंगे होते हैं AMD processor के मुकाबले। और यदि हम बात करें पावर की तो यहाँ पर intel के जो Processor होते हैं वो कम पावर खाते हैं as compare to AMD processor. अगर हम बात करें स्पीड की, intel के Processor की स्पीड ज़्यादा अच्छी होती है AMD processor के मुकाबले। और अगर हम बात करें हीटिंग प्रॉब्लम की तो AMD processor ज़्यादा हीट करते हैं as compare to Intel processor. तो यहाँ पर AMD processor को मिलते हैं 1 पॉइंट और intel processor को मिलते हैं 3 पॉइंट। तो आप खुद ही सोच लो कि कौन सा Processor ज़्यादा अच्छा है। तो दोस्तों अब आपको समझ में आ गया होगा कि intel और AMD processor के बीच में क्या difference है, दोनों में से कौन सा Processor ज़्यादा अच्छा है। तो आप हमें बताइए कि आपको कौन सा Processor ज़्यादा अच्छा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, ताकि और यूज़र को भी हेल्प मिल सके। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए बस इतना ही। आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक बटन पर क्लिक जरूर करें और यदि आपको लगता है कि ये वीडियो किसी और के लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और यदि आप न्यू है और ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं और आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो वीडियो के जस्ट नीचे आपको एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख जाएगा, इस पर सिंपली क्लिक करके आप हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हैं और नए वीडियो की जानकारी पा सकते हैं। तो दोस्तों मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।